वराहमिहिर गणितज्ञ एवं खगोलविद। वराहमिहिर ईसा की पांचवीं छठी शताब्दी के भारतीय गणितज्ञ एवं खगोलविद थे। कापितक, जिसे उज्जैन कहा जाता है, उसमें उनके द्वारा विकसित गणितज्ञ विज्ञान का गुरुकुल 700 वर्षों तक अद्वितीय रहा। वराहमिहिर बचपन से ही अत्यंत मेधावी और तेजस्वी थे। उन्होंने अपने पिता आदित्य दास से परंपरागत गणित एवं ज्योतिष सीखकर इन क्षेत्रों में व्यापक शोध कार्य किया। समय मापक घटक यंत्र, इंद्रप्रस्थ में लोह स्तंभ के निर्माण और ईरान के शहंशाह नौशेर खां के आमंत्रण पर जुंदिशा नामक स्थान पर वेधशाला की स्थापना उनके कार्यों की एक झलक देते हैं। वराहमिहिर का मुख्य उद्देश्य गणित एवं विज्ञान को जनहित से जोड़ना था। वराहमिहिर का जन्म सन चार सौ निन्यानवे में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ। ये परिवार उज्जैन के निकट कपित्थ नामक गांव का निवासी था। उनके पिता आदित्य दास सूर्य भगवान के भक्त थे। उन्हीं ने मिहिर को ज्योतिष विद्या सिखाई। कुसुमपुर, जो कि अब पटना है, वहां जाने पर युवा वराहमिहिर महान खगोलज्ञ और गणितज्ञ आर्यभट्ट से मिले। इससे उन्हें इतनी प्रेरणा मिली कि उन्होंने ज्योतिष विद्या और खगोल ज्ञान को ही अपने जीवन का ध्येय बना लिया। उस समय उज्जैन विद्या का केंद्र था। गुप्त शासन के अंतर्गत वहां पर कला, विज्ञान और संस्कृति के अनेक केंद्र पनप रहे थे। मिहिर उस शहर में रहने के लिए चले गए, क्योंकि वहां अन्य स्थानों के विद्वान भी एकत्र होते रहते थे। समय आने पर उनके ज्योतिष ज्ञान का पता चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय को लगा। राजा ने उन्हें अपने दरबार में नवरत्नों में शामिल कर लिया। मिहिर ने सुदूर देशों की यात्रा की, यहाँ तक कि वो यूनान तक भी गए। सन पाँच सौ सत्तासी में वराहमिहिर की मृत्यु हो गई।